नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 मई से 28 मई तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आपके घर में एक महिला का पैर पड़ने वाले हैं और वह महिला कोई साधारण महिला नहीं होगा, वह महिला एक देवी का अंश होगा। वह देवी माँ का आपके घर में पैर पड़ते ही आपके घर में चारों तरफ से खुशियाँ ही खुशियाँ रहने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, अब माँ का आशीर्वाद आपके ऊपर पड़ने वाले हैं। अब आपके सारे कष्ट, सारे परेशानियां देवी माँ हरने वाले हैं। और आपको आप किन चीज़ों से फायदा होगा, किन चीज़ों से सावधान रहना होगा, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं अब आपके देवी माँ आपके घर में पैर पड़ते ही आपके सारे काम कैसे पूरे होने लगेंगे जिससे आपकी ज़िंदगी स्वर्ग से भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि तुम्हारे किस्मत का लिखा तुमसे कोई छीन नहीं सकता, तुम्हारे किस्मत का लिखा तुमसे कोई छीन नहीं सकता। अगर भरोसा है खुद के मेहनत पर तो तुम्हें वो भी मिलेगा जो तुम्हारा हो नहीं सकता। इसी के साथ सुख और दुख अपने नसीब में मिलता है, अमीरी गरीबी से इसका कोई लेना देना नहीं। रोने वाले महलों में भी रोते हैं और किस्मत में खुशियां हो तो झोपड़ी में भी हंसी गूंजती है। इसी के साथ लोग कहते हैं कि ज़िंदगी मिली है अपने हिसाब से जीने के लिए। लोग कहते हैं कि ज़िंदगी मिली है अपने हिसाब से जीने के लिए, लेकिन वही लोग सुबह होते ही किसी और के हिसाब से जीने चले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, देवी माँ की कृपा से इन दिनों में आपके जीवन में कई बदलाव ला रहा है, मनचाही उपलब्धियां भी हासिल होगी। अब अपनी योग्यता और कार्यकुशलता से हर परिस्थिति को संभाल लेंगे। सरकारी मामलों में भी सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। रुके हुए कामों में गति आएगी। सुविधाओं के साथ आध्यात्मिक उन्नति भी होगी। कुछ खास लोगों के साथ संपर्क बढ़ेंगे जो कि आपके तरक्की में मददगार रहेंगे। प्रॉपर्टी बनने की महत्वपूर्ण संभावना है। साथ ही आप अपने व्यक्तित्व के प्रति भी गंभीर रहेंगे। दोस्तों, देवी माँ की कृपा से अब आपके चारों तरफ खुशियां ही खुशियां होंगे। आर्थिक स्थिति में भी सुधार होने के योग बन रहे हैं।
रुके या उलझे हुए पैसे की आपसी के लिए समय अनुकूल रहेगा। अब आपके कई नई कामों की योजनाएं बनाएंगे और बहुत ही हद तक उन्नति और सफलता भी हासिल होंगे। प्रभावशाली लोगों का सहयोग बना रहेगा। पारिवारिक सुख शांति के लिहाज से यह दिन बहुत ही अच्छा बीतेगा। दोस्तों, आपका आत्मशक्ति इतना तेज बढ़ने लगेंगे कि कोई भी काम करेंगे तो उपलब्धियों से आपका भरा रहेगा। आप जो भी मन में ठान लेंगे उसे पूरा ही कर लेंगे। साथ ही परिस्थितियां भी आपका साथ देगी। भगवान के रूप में बड़े लोगों का आशीर्वाद और मार्गदर्शन से आपको उन्नति मिलेगी।
दोस्तों, पिछले कुछ समय से जो आप योजना बना रहे थे, अब इन्हें क्रियान्वित करने का उचित समय आ गया है। प्रयासरत रहें। अगर कहीं पैसा उधार दिया हुआ है या फंसा हुआ है तो आज उसका कुछ हिस्सा वापस मिल सकता है। दोस्तों, दिन की शुरुआत में ही अपने कामों की रूपरेखा बना लें। दोपहर बाद परिस्थितियां और ज़्यादा अनुकूल रहेगी। पारिवारिक और सामाजिक गतिविधियों में आपका उचित समय व्यतीत होगा। मन में भी प्रसन्नता और ऊर्जा बनी रहेगी। पारिवारिक गिले शिकवे दूर करने का बेहतर समय है। आपसी संबंधों में भी मधुरता बढ़ेगी। आपके उत्तम व्यक्तित्व और सरल स्वभाव की वजह से समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। सामाजिक गतिविधियों में आपका सहयोग भी रहेगा। दोस्तों, दिन मन मुताबिक बीतेगा। दूसरों से मदद लेने की बजाय अपनी कार्यप्रणाली और कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। पुराने दोस्तों से मुलाकात आपको तरोताजा करेगी। अपने किसी रुचिपूर्ण कार्य में समय व्यतीत करने से आपको प्रसन्नता मिलेगी। दोस्तों, आपके ऊपर भगवान की कृपा बनी हुई है। अब अनेक प्रकार के उन्नति और चमत्कारी देखने को मिलेंगे, इसलिए प्रयास रहें। भगवान की कृपा से सारे काम सफल हो जाएंगे। दोस्तों, संपत्ति संबंधी कोई विवाद चल रहा है तो बड़े लोगों की मदद से हल करने का प्रयास करें, इससे बात बन सकती है। दिन समान ही रहेगा। संतान से संबंधित कोई समस्या हल होने से राहत भी मिलेगी। दोस्तों, आज अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे, जिससे मन में संतोष रहेगा। परिवार सुख सुविधा को शॉपिंग करने से भी खर्चे की अधिकता रहेगी, लेकिन पारिवारिक लोगों की खुशी की वजह से खर्चों का दुख नहीं होगा। दोस्तों, आपका धैर्य और संयम रखना आपस की व्यवस्था को उचित बनाए रखने में मदद करेगा। बच्चों से संबंधित कोई समस्या भी दूर हो सकती है। कुछ समय धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में समय व्यतीत करने से मानसिक सुकून मिलेगा। दोस्तों, नेगेटिव की बात करें तो अपने स्वभाव में लचीलापन लाना जरूरी है। विपरीत परिस्थितियों में भावनाओं के आवेश में न आए। दूसरों के साथ शक और वहम जैसी स्थिति न आने दें। घर के बड़े बुजुर्गों का सम्मान व आदर बना रखना आपका कर्तव्य है। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए और अधिक मेहनत करें, अवश्य आपको सफलता मिलेगी।
दोस्तों, नई जिम्मेदारियां आपके ऊपर आने से कारोबार बढ़ सकता है। कभी निवेश करने से पहले उसकी उचित जानकारी हासिल करना जरूरी है। ध्यान रखें कि किसी के साथ वाद विवाद होने से आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। दोस्तों, कभी-कभी आलस और सुस्ती की वजह से आप काम को टालने का प्रयास करेंगे। इससे आपकी दिनचर्या अस्त व्यस्त भी हो सकती है। कोई भी निर्णय लेने में दिक्कत आए तो अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें।
दोस्तों, व्यवसाय में प्रभावशाली व्यावसायिक लोगों से संपर्क बनेंगे। इस समय व्यापार से संबंधित गतिविधियों का भी अधिक प्रचार प्रसार करना जरूरी है। इससे प्रभावशाली संपर्क भी बनेंगे। ऑफिस में किसी भी सहयोग के साथ वाद विवाद में न पड़ें, इससे आपकी छवि भी खराब हो सकती है। बिजनेस में चल रही रुकावटें में कमी आएगी। इस समय कहीं भी पैसा निवेश न करें। कर्मचारियों और साझेदारी संबंधी गतिविधियों और क्रियाकलापों पर पूरी नजर रखें। ऑफिस की कार्यप्रणाली घर से ही चलने की वजह से कार्य में दिक्कतें आएगी। दोस्तों, इस समय व्यवसाय में बहुत अधिक ध्यान देने की जरूरत है। किसी भी फोन कॉल को नजरअंदाज न करें। फोन द्वारा आपको उचित ऑर्डर मिल सकते हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत युवाओं को कोई शुभ सूचना मिलने की संभावना है। दोस्तों, आप व्यवसाय में कोई भी पूंजी लगाएंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलेंगे, क्योंकि भगवान की कृपा आप पे बनी हुई है और भगवान की कृपा से व्यवसाय में आप कई उन्नति, कई तरक्कियां भी हासिल करेंगे। दोस्तों, अपने कार्य क्षेत्र में वांछित लोगों का हस्तक्षेप न होने दें। इस समय अपने योग्यता पर ही विश्वास रखें। आपके निर्णय सही साबित होंगे। अपने ऑर्डर संबंधी कार्य में पक्के बिल का प्रयोग करें। ऑफिस में अधिकारियों से बातचीत करते वक्त सावधान रहने की जरूरत है। मीडिया मार्केटिंग से संबंधित व्यवसाय में उचित उपलब्धियां हासिल होगी। किसी कर्मचारी की गतिविधि आपको तनाव दे सकती है। युवाओं के करियर में स्थिरता आएगी और अधिकारियों से मन मदद भी मिलेगी। दोस्तों, इस समय वर्तमान व्यवसाय पर बहुत मेहनत की जरूरत है। ऑनलाइन कामों में संपर्क सूत्रों की मदद से ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। नौकरी पेशा लोगों को अपने काम में भरपूर मेहनत की वजह से सकारात्मक नतीजे मिलेंगे और प्रमोशन भी संभव है। वहीं बात करें तो लव लाइफ की, किसी भी परेशानी में जीवन साथी या परिवारजनों की सलाह अवश्य लें। निश्चित ही आपको उचित मार्गदर्शन मिलेगा। परिवार की समस्या को समझने और सुलझाने के लिए भी समय अवश्य निकालें। इससे घर की व्यवस्था उचित बनी रहेगी तथा आपसी सामंजस्य भी मधुर रहेगा। प्रेम प्रसंगों में नजदीकियां बढ़ेगी। तो आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो ज्यादा गरिष्ठ और ठंडी चीजों के सेवन से परहेज करें, क्योंकि इससे स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है और आयुर्वेदिक चीजों का अपनाएं। दोस्तों, नजला जुकाम जैसी एलर्जी से परेशान रहेंगे, लापरवाही ना करें। मौसम से अपना उचित बचाव रखें। आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। तनाव, अवसाद तथा मौसमी परेशानी से थोड़ा सावधान रहें। अनियमित खान पान और दिनचर्या की वजह से गैस और एसिडिटी जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आज रात्रि के समय ईशान कोने में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाएं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि इसमें रुई की बत्ती की जगह लाल सूती धागे की बत्ती का प्रयोग करें और साथ ही कुछ केसर के धागे डाल दें। माना जाता है कि इसमें माँ लक्ष्मी की कृपा होती है और आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी।
और माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी काम भी बनेंगे। दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक आठ है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।